बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud, you are watching my YouTube channel Saud Solutions. Students, आज की वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेके आया हूँ sindh board की न्यू बुक है फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स, और हम इसके रिव्यू एक्सरसाइजेस का क्वेश्चन नंबर वन एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम जो है चैप्टर नंबर टू जो है हमारा, उसकी रिव्यू एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं अपने एक्सरसाइज की जानिब। अब देखिएगा, हेडिंग नज़र आ रही है आपको, sindh board new book first year mathematics chapter number two matrices and determinant, review exercise number two है, पेज नंबर है सेवेंटी आपके पास। Question number one, select correct options. पहला MCQs, if a matrix A has m rows and n columns then order of A is. तो आपको ये बताना है कि एक मैट्रिक्स ए में अगर एम रोज हो और एन कॉलम हो तो उसका ऑर्डर क्या होता है। तो आपको मैं क्लास में बता चुका हूँ कि किसी भी मैट्रिक्स का ऑर्डर फाइंड आउट करने का फॉर्मूला ये होता है, order is equal to M cross N. M क्या होता है, नंबर ऑफ रोज को रिप्रेजेंट करता है और एन क्या करता है, नंबर ऑफ कॉलम्स को। अपने ऑप्शंस में देखिए, ऑप्शन नंबर ए से मैच कर रहा है, राइट टिक कर दीजिए इसको। Number two, any matrix of order M cross one is called dash matrix. कौन सा मैट्रिक्स कहलाएगा? अब ज़रा गौर से देखिए, हमने कॉलम मैट्रिक्स की एक डेफिनेशन पढ़ी थी कि कॉलम मैट्रिक्स क्या होता है, a matrix of order M cross one, यानी कि एम रोज होंगी मगर कॉलम क्या होगा, एक होगा, तो वो कॉलम मैट्रिक्स कहलाता है, इज कॉल्ड कॉलम मैट्रिक्स। तो ऑप्शन नंबर बी, ये आपसे कॉलम मैट्रिक्स की डेफिनेशन पूछी जा रही है। इसके बाद नेक्स्ट आप एमसीक्यू की जानिब बढ़ रहे हैं, तीसरा, इसमें कहा जा रहा है for the square matrix A. अब इसकी एक डेफिनेशन पूछी जा रही है, ए आई जे, आई जे असल में रिप्रेजेंट करता है नंबर ऑफ एलिमेंट कि किस पोजीशन में मौजूद है। If all A I J is equal to zero है और I is not equal to J, यानी कि आई और जे की जो पोजीशन, आई जो होता है वो रोज को शो कर रहा होता है, जे कॉलम को, and all A I J is equal to K, non zero number, K असल में कांस्टेंट है। For I is equal to J then A is called dash matrix. तो कौन सा मैट्रिक्स कहलाएगा? अब आपको पता है कि के एक स्केलर नंबर है, स्केलर नंबर कहाँ पे होता है, स्केलर मैट्रिक्स में होता है। तो अब आप देख लीजिए, यहाँ पे मैंने डेफिनेशन पूरी की पूरी लिख दी है जो बुक में मौजूद है आपके, आपको ये याद करके जानी पड़ेगी एग्जाम में। A square matrix A I A J, if A I J यानी कि तमाम के तमाम एलिमेंट जीरो होंगे, बस उस के ज़ीरो नहीं होंगे जो मेन डायगोनल एलिमेंट्स हो, वो सारे के सारे क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे, बाकी तमाम एलिमेंट ज़ीरो होंगे, तो वो क्या कहलाता है आपके पास, स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है। इसके बाद चौथा MCQs, the matrix Matrix seven is dash matrix, कौन सा मैट्रिक्स कहलाएगा? स्क्वायर, रॉ, कॉलम या फिर ऑल ऑफ दिस। तो इसका मतलब ये है कि ये देखिए, ये जो एग्जाम्पल ली गई है इसमें गौर से देखें तो एक रो एक कॉलम होगा, तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स की डेफिनेशन है जिसमें नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम बराबर होता है। अगर रो मैट्रिक्स की बात करें तो एक ही रो शामिल है तो ये रो मैट्रिक्स भी कहलाएगा। और अगर कॉलम मैट्रिक्स की बात की जाए तो इसमें एक कॉलम है तो ये कॉलम मैट्रिक्स की डेफिनेशन को भी फुलफिल कर रहा है। तो इसका मतलब option number D is the right, all of this, यानी कि ये वाला स्क्वायर मैट्रिक्स भी होगा, रो मैट्रिक्स भी होगा, कॉलम मैट्रिक्स भी होगा, इसलिए option D is right, all of this. अब पांचवा एमसीक्यूज देखिएगा, के ए बी सी की power T, T for transpose, transpose को आपने यहाँ पर सिंप्लीफाई करना है। ये प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रांसपोज कहलाती है हमारे पास। अब ज़रा गौर से देखिएगा इसको मैं किस तरीके से सिंप्लीफाई कर रहा हूँ। नेक्स्ट पेज पर इसके ऑप्शंस भी लिखे हुए हैं आपके पास। अब ज़रा गौर से देखिए, ट्रांसपोज की एक प्रॉपर्टी होती है रिवर्सल लॉ ऑफ ट्रांसपोज कहलाता है कि कांस्टेंट पर कभी भी ट्रांसपोज अप्लाई नहीं होता, तो के ऐसे बाहर निकल गया। अब आखिर से शुरू करेंगे, रिवर्स करेंगे, सी की पावर टी, सी एक मैट्रिक्स है, फिर बी की पावर टी, बी भी मैट्रिक्स है, फिर ए मैट्रिक्स है, ए की पावर टी, तो के मल्टीप्लाई बाय सी की power T multiply by B की पावर टी और ए की power T, option number B से मैच कर रहा है, राइट टिक कर दीजिए। और इस प्रॉपर्टी को कहते हैं रिवर्सल लॉ ऑफ ट्रांसपोज, ये आपकी बुक में गिवन है। छठा एमसीक्यूज, यहाँ पे दो डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना है और बीच में है माइनस साइन, तो बहुत आसान सा एमसीक्यूज है, ज़रा गौर से देखते हैं। तो देखिए, मैं पहले टू बाय टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को जब सॉल्व करूंगा तो यहाँ पे देखिए वन को मल्टीप्लाई किया सिक्स से, माइनस फॉर्मूले का बीच में फाइव को मल्टीप्लाई किया जीरो से, बीच में माइनस साइन लगाया, इन दोनों को सॉल्व किया, one multiply by four minus three multiply by two. अब ज़रा गौर से देखिए, सिक्स वन ज़ा सिक्स, फाइव मल्टीप्लाई बाय जीरो, ये खत्म हो गया, ये वाला बीच में माइनस साइन, फोर वन ज़ा फोर माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा बेटा, minus minus plus, six plus two क्या इतना हो जाएगा, एट, और ऑप्शन नंबर बी से मैच कर रहा है, ये आपका आंसर हो जाएगा। साथ में एमसीक्यूज की जानिब बढ़ते हैं। If A B is equal to B A के बराबर हो, then which one is true where A and B are square matrices हैं। तो ए ऑप्शन है A and B are multiplicative inverse of each other है। पहले हमें ऑप्शंस को गौर से देखने पड़ेंगे, समझने पड़ेंगे। बी ऑप्शन कह रहा है वन ऑफ ए और बी, यानी कि ए और बी उनमें से इज नल मैट्रिक्स होगा। अच्छा, वन ऑफ ए और बी इज आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगा या ऑल ऑफ दीज होगा। तो ज़रा देखिए कि A B is equal to B A result कब आएगा, क्योंकि देखिए मैट्रिक्स में जो है commutative law of multiplication hold नहीं करता। ये तभी आ सकता है जब पहला ऑप्शन हो कि एक दूसरे के जो है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होंगे, ए बी बराबर बी ए के, या एक मैट्रिक्स नल मैट्रिक्स होगा, नल का मतलब है जीरो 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 होगा, तो जीरो से कोई चीज़ मल्टीप्लाई करेगी तो वही चीज़ आ जाएगी, ख़त्म हो जाएगी वहाँ पे। और अब आप लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाएगी। अच्छा, one of A and B identity matrix, अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन जीरो जीरो वन से मल्टीप्लाई करें वही शक्ल आ जाएगी, तो इसका मतलब है D is the right answer. आठवां MCQs, if A matrix minus seven के बराबर है देन मॉडुलस यानी कि डिटरमिनेंट ऑफ ए किसके बराबर होगा, इज इक्वल टू। तो देखिए अगर कांस्टेंट नंबर माइनस सेवन है, एक ही सिंगल एलिमेंट दिया हुआ है, तो इसका जो डिटरमिनेंट है वो माइनस सेवन के बराबर ही होगा। Ninth MCQs, let A A I J be a square matrix है, then cofactor of A I J is equal to, cofactor हम जो निकालते हैं ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर के मैट्रिक्स का इन्वर्स निकालने के लिए काम करते हैं, तो उसका फॉर्मूला पूछा गया बेसिकली तौर पे B is equal to, B option है माइनस वन की power I plus J multiply M I J. तो ज़रा देखिए यहाँ पर मैंने थ्री बाई थ्री ऑर्डर का एक मैट्रिक्स बनाया general, A A one one, A one two, one three, two one, two two, two three, three one, three two, three three. A I J निकालने के लिए कोफैक्टर निकालेंगे, माइनस वन फॉर्मूले का होता है, इसकी पावर आई प्लस जे कर लेते हैं, मल्टीप्लाई बाय एम आई जे, ये माइनर कहलाता है, ये पूरा चीज़ कोफैक्टर कहलाती है, ये फॉर्मूला पूछा गया आपसे। इसके बाद हम नेक्स्ट एमसीक्यू की जाने बढ़ते हैं। MCQ number ten, for any triangular matrix A determinant of A is equal to किसके बराबर होगा? A option product of leading diagonal कहलाएगा, डायगोनल एलिमेंट्स कहलाएगा, या sum of leading diagonal elements कहलाएगा, या sum of square of diagonal elements कहलाएगा, या ऑल ऑफ दिस कहलाएगा। देखते हैं डेफिनेशन और एक एग्जाम्पल से समझते हैं। If a matrix is upper triangular और lower triangular then it is said to be a triangular matrix. पहले हमने ट्रायंगुलर मैट्रिक्स की डेफिनेशन पढ़ी, यहाँ ज़रा गौर से देखिए, इस मेन डायगोनल के ऊपर अगर तीन जीरो बन रहे हैं तो ये लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहलाएगा, और अगर यहाँ पे देखिए ये आपके पास मेन डायगोनल के नीचे तीन जीरो बन रहे हैं तो ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहलाएगा। अब इसके डिटरमिनेंट को सॉल्व करने का एक ही तरीका होता है कि इनके जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास इसके डिटरमिनेंट की वैल्यू आ जाएगी। तो अब यही option number A is the right option, product of leading diagonal. Leading diagonal का मतलब है मेन डायगोनल एलिमेंट्स की बात कर रहा है, उनको मल्टीप्लाई करेंगे तो अपर, अ, जो है अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो चाहे लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो, यानी कि वो क्या बनता है आपके पास एक ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनता है, उसका डिटरमिनेंट सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट एमसीक्यू की जाने पड़ते हैं, ग्यारहवां MCQ, a square matrix A, A I J उसके एलिमेंट को शो कर रहा है generally for which all A I J is equal to zero और आई लेस देन जे के बराबर है, यानी कि ल-, अ, आपके पास जो पहला एलिमेंट है वो नंबर वो उसको जाहिर करता है और जे नंबर कॉलम को। देन यानी उसकी पोजीशन के कहाँ पे वाक़ है, वो पहली रो में है दूसरी रो में। ए इज कॉल्ड क्या कहलाएगा, तो वो लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स की डायमेंशन पूछी जा रही है। अब देखिए यहाँ पर मैंने इसका सोल्यूशन भी लिख दिया है। ये लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स की डेफिनेशन दी गई है, बुक में मौजूद है, इसको याद रखनी है। और ट्रिक देखें, आप ये याद रखें कि A I J is equal to zero हो और आई लेस देन जे हो तो ये लोअर ट्रायंगुलर कहलाता है, और अगर आई ग्रेटर देन जे हो जाएगा तो वो अपर बन जाएगा। ठीक है, ये भी ट्रिक मैंने आपको एग्जाम में के लिए बता दी है। अच्छा, बारहवां एमसीक्यूज, बारहवां एमसीक्यूज कह रहा है a triangular matrix is always a diagonal matrix कहलाता है या स्केलर मैट्रिक्स कहलाता है या स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाता है या ऑल ऑफ दीज कहलाता है। तो अब इसको देखते हैं, सी ऑप्शन वैसे राइट है इसका, स्क्वायर मैट्रिक्स कहलाता है। ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स होता है। तो इसकी एग्जाम्पल मैंने लिख दी है यहाँ पर, A five eight three zero one six. अब ये देखिए नीचे ट्रायंगल बन रहा है तो ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है। तो जाहिर सी बात है अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, वो ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहलाता है। तो वो क्या होता है, स्क्वायर मैट्रिक्स ही होता है। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने तेरहवें एमसीक्यूज की जानिब। तेरहवें एमसीक्यूज पूछा जा रहा है square matrix A is skew symmetric matrix, इसकी डायमेंशन पूछी जा रही है। हमें पता है कि ए की पावर टी निकालें और माइनस ए के बराबर जाए तो वो क्या कहलाता है, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहलाता है। चौदहवां MCQs, a square matrix A is Hermitian matrix if, अगर हमें हर्मिशियन मैट्रिक्स की डायमेंशन पूछी गई है, एक ए मैट्रिक्स है, इसका कॉन्जुगेट निकालें और इसका ट्रांसपोज लें तो वो ए के बराबर आ जाए तो वो हर्मिशियन मैट्रिक्स है। और याद रखिएगा कि हर्मिशियन मैट्रिक्स में जो, अ, एलिमेंट्स होते हैं वो इन कॉम्प्लेक्स नंबर फॉर्म में होते हैं। पंद्रहवां MCQs, each diagonal element of main diagonal of a skew Hermitian matrix must be, क्या होगा, वन होगा, जीरो होगा, एनी नॉन जीरो नंबर होगा या एनी कॉम्प्लेक्स नंबर होगा। या देखिए अब मैंने एक एग्जाम्पल भी ले लिया, आप ज़रा देखें कि वो ये यहाँ पे ये कह रहा है कि स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स अगर होगा तो उसके जो मेन डायगोनल एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे? वन वन होंगे, ज़ीरो होगा या कोई और नंबर होगा या कोई कॉम्प्लेक्स नंबर होगा। तो याद रखिए कि स्क्यू हर्मिशन मैट्रिक्स में जो मेन डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वो हमेशा ज़ीरो होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी ये आपकी बुक में एक प्रॉपर्टी है, बेसिकली तौर पर ये लिखी हुई है, ये याद रखनी है आपने। B option is right, zero. Next MCQ, sixteen MCQs, if दो डिटरमिनेंट आपको बराबर दिए हैं टू बाई टू ऑर्डर के, देन कह रहा है कि अब क्या ऑप्शन राइट होगा इसके लिए। तो देखें पहले हमें सॉल्व करके देखना पड़ेगा टू बाई टू ऑर्डर के डिटरमिनेंट को। ए को सेवन से मल्टीप्लाई किया, minus zero multiply B is equal to two multiply by minus nine nine minus formula का वन मल्टीप्लाई बाई थ्री। तो देखिए A multiply by seven minus zero multiply by B is equal to two multiply by minus nine minus one multiply by three. तो देखिए सेवन को ए से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो से कोई चीज़ मल्टीप्लाई होकर खत्म हो जाएगी, इसको लिखने की जरूरत नहीं। यहाँ पे माइनस एटीन हो जाएगा, माइनस थ्री, माइनस एटीन और minus three minus twenty one हो जाएगा। बेटा सेवन मल्टीप्लाई करो तो जाके डिवाइड करेगा, डायरेक्ट कैंसिल कर दें, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। ए की वैल्यू आ जाएगी minus three, option number A से मैच कर रही है, राइट टिक कर दीजिए। सत्रहवां एमसीक्यूज, सत्रहवां एमसीक्यूज कह रहा है the number of non zero rows in echelon form of a matrix is called rank of matrix की डेफिनेशन पूछी जा रही है बेसिकली तौर पे। तो याद रखिएगा किसी भी, अ, मैट्रिक्स में जो है एक्लन फॉर्म अगर आप बनाते हैं और उसकी number of non zero rows होती हैं, उसको काउंट करेंगे तो रैंक ऑफ अ मैट्रिक्स के बराबर आता है। अट्ठारहवां एमसीक्यूज आपसे एक डेफिनेशन पूछी जा रही है, if A is any square matrix and A बराबर आ जाए माइनस ए की पावर टी के, then A is a dash matrix, तो क्या कहलाएगा? स्क्यू सिमेट्रिक, क्योंकि आप इस माइनस साइन को इधर शिफ्ट कर देंगे तो ए की पावर टी माइनस ए के बराबर आएगी, तो क्या कहलाएगा? स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहलाएगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एमसीक्यू की जानिब। अच्छा, ये मैंने सॉल्व भी कर लिया, देखिए ए बराबर है माइनस ए की पावर टी गिवन है, ये माइनस साइन को मैंने इधर शिफ्ट कर दिया और ए की power T is equal to minus A के बराबर है, तो ये क्या हो जाएगा? स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की डेफिनेशन को फुलफिल करेगा। इसके बाद आप बढ़ेंगे अपने 19 एमसीक्यूज की जानिब। If A is idempotent matrix then idempotent matrix क्या होता है? अगर ए को ए से मल्टीप्लाई करें और ए स्क्वायर का रिजल्ट ए के बराबर आ जाए तो आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स कहलाता है। ये डेफिनेशन आपने याद रखनी है। बीसवां MCQs, The factor cofactor of A two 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 का मतलब है दूसरी रो और दूसरे कॉलम पर जो नंबर मौजूद है उसके लिए कोफैक्टर वैल्यू मालूम करनी है। तो आप देखिए इस मैट्रिक्स को देखते हुए, देखिए टू टू के लिए काम कर रहा है तो ये टू वन और टू टू होगा, तो ए टू टू लिखेंगे, माइनस वन फॉर्मूले का, टू प्लस टू को पावर में लिख लेंगे और माइनर निकालेंगे। इस टू के लिए वर्किंग कर रहे हैं तो ये रॉ डिलीट कर दीजिए और ये कॉलम डिलीट कर दीजिए। वन फोर बचा, ज़ीरो और माइनस वन बचा, इस डिटरमिनेंट में लिख लें। Two plus two four, four number हो गया, इवन नंबर, इवन से माइनस प्लस बन जाता है, वन की पावर जितनी हो वन ही रहती है। इसको सिंप्लीफाई करें, वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करें minus one, minus zero multiply four, तो result will be minus one और ऑप्शन नंबर बी से मैच कर रहा है, ये आपका राइट आंसर होगा। तो स्टूडेंट्स इसके साथ ही हम अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करते हैं। मजीद सवालात के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहेगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों से शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।